नमस्कार दोस्तों, stock market hindi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो बेहतरीन micro cap stocks जो बहुत अच्छी तरह से रिटर्न बनाकर दिए हैं और इन दोनों ही कंपनी के फाइनेंशियल्स भी आप देखेंगे तो यहाँ भी कोई कमी नज़र नहीं आती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले स्टॉक जिसके रिटर्न की हम बात करें तो पिछले एक सालों में देख सकते हैं इस कंपनी ने तकरीबन 50% से अधिक की रिटर्न बनाकर दी है। और वहीं लास्ट फाइव इयर्स की बात करूँ तो यहाँ भी आपको ये रिटर्न 500% से ज़्यादा की देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कंपनी बहुत अच्छे तरह से परफॉर्म करते आ रही है। आगे इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की सबसे पहले हम बात करेंगे तो लेटेस्ट क्वार्टर में भी अगर देखा जाए तो कंपनी का जो दिसंबर के नतीजे देखने मिलते हैं, यहाँ भी कंपनी का ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर में कंपनी की रेवेन्यू बढ़ते हुए देखने मिलती है। देख सकते हैं यहाँ से 124 करोड़ और 172 करोड़, तो ये अच्छी खासी जंप है। और लास्ट क्वार्टर से भी कंपेयर किया जाए तो 164 करोड़ से 172 करोड़ तक की जंप। ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये भी देख सकते हैं तो 22 करोड़ से 27 करोड़ यहाँ से भी देख सकते हैं। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं 15 से 20 करोड़ पर इस कंपनी की नेट प्रॉफिट रही है। तो कंपनी की फाइनेंशियल ग्रोथ आप सालाना भी देखना चाहें तो ये आप देख सकते हैं लास्ट फाइव ईयर्स और टेन ईयर्स में 10 से 15% की सालाना ग्रोथ रही है। और कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ भी देख सकते हैं 25 से 30% तक की देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ये लॉन्ग टर्म की ग्रोथ है जहाँ से कंपनी की स्टेबिलिटी समझ में आती है कि लास्ट थ्री इयर्स में भी कंपनी की परफॉर्मेंस पॉजिटिव है, लास्ट फाइव इयर्स में भी और लास्ट टेन इयर्स में भी। और वहीं आपको वो देखना है तो आर ओ ई कंपनी रिटर्न भी जनरेट कर पा रही है, वो भी 15 से 20% तक का देखने मिलता है, जो बहुत अच्छा ही माना जाएगा, जिसमें कोई कमी नहीं है। वहीं स्टॉक प्राइस का cagr आप देख सकते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स में तो 91% तक की देखने मिलती है, लास्ट फाइव इयर्स में 40% के अबो है, टेन इयर्स में भी 40% के अबो के cagr से ये स्टॉक रिटर्न बना रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है और इस एक साल में भी मोर देन 55% तक की रिटर्न दिख रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, बात करूँ इस कंपनी के रिजर्व की तो ये देख सकते हैं आप रिजर्व भी कितने शानदार तरीके से कंपनी का रिजर्व हर साल ही ग्रो होते आ रहा है। देख सकते हो आप भी 2011 से ये कंसिस्टेंटली अपने रिजर्व को भी बढ़ाते चली आ रही है और एट प्रेजेंट 336 करोड़ की रिजर्व लास्ट क्वार्टर तक देखने मिल रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी इस कंपनी के देखा जाए तो यहाँ भी आप देख सकते हो 68.12% की प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, एफ आईज ने 3.71 से होल्डिंग रखी है और डी आईज ने 0.33 से। तो ये भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें भी। जी हाँ फ्रेंड्स, बात करो इस कंपनी की तो इस कंपनी का मार्केट कैप है जो है तकरीबन 1550 करोड़ का और स्टॉक प्राइस 147 पर मिल रही है। स्टॉक का 52 वीक हाई 156 रुपीज़ का है। देख सकते हो पी की बात करूँ तो 2021 के पी पर यह स्टॉक नजर आता है। वहीं इंडस्ट्री का पी है 30 का।
कंपनी की शानदार R O C twenty six percent की है और आर ओ ई भी इक्कीस बाईस परसेंट की है। सेल्स ग्रोथ जैसे कि हमने कहा कि काफ़ी अच्छी रही है, तो एट प्रेजेंट मौजूदा सेल्स जो है 42 परसेंट की और प्रॉफिट ग्रोथ 28 परसेंट की देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंपनी पर डेप्ट भी कोई खास नहीं है, मात्र 19-20 करोड़ की डेप्ट है। वहीं इनके पास रिजर्व भी तकरीबन 336 करोड़ का रिजर्व एट प्रेजेंट देखने मिल रहा है। सो फ्रेंड्स, इस कंपनी का नाम है सैक्सॉफ्ट लिमिटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं providing business intelligence and information management solutions provide करती है, जो अपने वेरियस क्लाइंट है इनके इंटरनेशनल लेवल पर। जी हाँ फ्रेंड्स, देखा जाए तो इनकी सर्विसेज में application development, testing and quality control and solution based on cloud, mobility and internet of things along with information management and business intelligence solutions provide करती है। तो ये सारे IT fields की सर्विसेज इस कंपनी से जुड़ी हुई है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो बहुत सही कंपनी है और एक फ्यूचरिस्टिक कंपनी है। सो फ्रेंड्स, सैक्सॉफ्ट लिमिटेड जो एट प्रेजेंट आपको 150 के लेवल पर देखने मिल रहा है, ये स्टॉक आफ्टर स्प्लिट ये प्राइस आपको देखने मिल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, सितंबर 2022 में कंपनी ने स्टॉक स्प्लिट किया था, जो एक के बदले 10 शेयर दिए गए थे। जी हाँ फ्रेंड्स, तो अब बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो यह कंपनी भी बहुत शानदार है। इस कंपनी की रिटर्न आप देख सकते हो पिछले पाँच सालों में मोर देन 900 परसेंट की रिटर्न बनाकर दी है और लास्ट वन ईयर में भी इस स्टॉक की रिटर्न 50 परसेंट तक की देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो शानदार कंपनी है। फाइनेंशियली भी आप देखना चाहें तो एट प्रेजेंट भी ये स्टॉक मात्र 1000 करोड़ का मार्केट कैप रखता है, जिसकी करंट प्राइस 932 की है और 52 वीक हाई भी 1180 का है। स्टॉक एट प्रेजेंट 42 43 के पी पर देखने मिलता है। वहीं इंडस्ट्री का पी 16 का है। आरओसी कंपनी की बहुत बेहतरीन है 32 परसेंट की और आरओई 24 25 परसेंट की है। इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ है 51 परसेंट की और प्रॉफिट ग्रोथ तकरीबन 36 परसेंट का देखने मिलता है, जो लास्ट ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स का है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो शानदार ग्रोथ एट प्रेजेंट देखने मिलती है। बिल्कुल भी डेप्ट फ्री कंपनी समझ सकते हैं, मात्र छः करोड़ की डेप्ट है, जिसके अगेंस्ट में कंपनी के पास रिजर्व 110 करोड़ की है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो छोटी कंपनी है, छोटा सा रिजर्व भी है, बट ठीक है, डेप्ट कंपनी का मेजर नहीं है। आगे देख लेते हैं कंपनी के रिसेंट क्वार्टर में कैसे नतीजे रहे हैं, जहां कंपनी की रिवेन्यू में लास्ट क्वार्टर से स्लाइटली डिक्लाइन देखने मिला है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखा जाए ईयरली बेस पर तो ये अच्छी खासी जंप है, तकरीबन 10-11 करोड़ की जंप है इनके सेल्स रिवेन्यू में। वहीं प्रॉफिट भी अच्छी खासी बढ़ी हुई है, 6 करोड़ से 9 करोड़ उनतालीस लाख, और नेट प्रॉफिट भी आप देख सकते हो तो तकरीबन 4 करोड़ 60 लाख से इस कंपनी की नेट प्रॉफिट में भी अच्छी खासी जंप है, 6.51 करोड़ की। जी हाँ फ्रेंड्स, तो शानदार क्वार्टर कंपनी का रहा है और अच्छे खासे ग्रोथ में चल रही है कंपनी। आप देख सकते हैं सालाना सेल्स ग्रोथ इनकी किस तरह से है, जो 20 से 25 परसेंट तक देखने मिलती है लॉन्ग रन में भी, और प्रॉफिट ग्रोथ भी आप देख सकते हो जो 30 से साठ परसेंट तक देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, लास्ट टेन ईयर्स का प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो सिक्सटी थ्री परसेंट की है, लास्ट फाइव ईयर्स का forty eight percent and last three years का थर्टी वन परसेंट, जो बहुत बेहतरीन चल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, और साथ ही आर ओ ई भी बीस से पच्चीस परसेंट का है, तो अच्छे खासे कंपनी रिटर्न जनरेट कर पा रही है। इसी के साथ कंपनी ने अपने निवेशकों को भी एक बेहतर रिटर्न बनाकर देते आ रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, करंट ईयर में फिफ्टी परसेंट के अबो का रिटर्न है और लास्ट थ्री इयर्स में इस कंपनी का जो सी ए जी आर रहा है हंड्रेड एंड टू परसेंट का देखने मिलता है, यानी कि हर साल ये स्टॉक आपको आपका इन्वेस्टमेंट डबल करते दे रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, लास्ट फाइव ईयर्स में सिक्सटी परसेंट तक की एनुअल रिटर्न रही है, बहुत शानदार तरीके से ग्रो कर रही है कंपनी। सो फ्रेंड्स, इस कंपनी का नाम है Raghav productivity एनहेंसर्स लिमिटेड, जो एक माइक्रो कैप कंपनी है जिसकी करंट प्राइस नौ सौ तीस के अराउंड देखने मिलती है। जी हाँ फ्रेंड्स, दोनों कंपनियों ने पिछले पास्ट फाइव ईयर से बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करते आ रही हैं, लेकिन फिर भी ऐसे स्टॉक में निवेश करने से पहले आपकी खुद की एनालिसिस जरूर हो तो बेटर है, और इसी के साथ निवेश भी उतना ही हो जितना कि आप रिस्क लेके चल सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, माइक्रो कैप स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटी देखने मिल सकती है, जो आपके पोर्टफोलियो को बहुत बुरी तरह से इम्पैक्ट भी कर सकती है, इसलिए निवेश उतना ही हो जितना कि आप बर्दाश्त कर सकें। जी हाँ फ्रेंड्स, रिटर्न तो अच्छे बनेंगे लेकिन साथ ही साथ आपका रिस्क भी काफ़ी बढ़ जाता है ऐसे stocks में। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ध्यान से निवेश कीजिए। तो सैकसॉफ्ट और Raghav प्रोडक्टिविटी एनहेंसर्स दोनों ही मल्टीबैगर स्टॉक रहे हैं पिछले पाँच सालों से, आगे भी ये स्टॉक अच्छे परफॉर्मेंस करते रहें तो इनमें इस तरह से रिटर्न बनते देखने मिल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई हो। सो दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जो भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर हिट करें ताकि आने वाली क्वालिटी स्टॉक की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए तब तक के लिए आप सभी का।